हाँ जी, क्या हाल चाल, सब ठीक ठाक, कुशल मंगल? भाई अमित पोपली के साथ, CA Amit Popli के साथ कॉर्पोरेट न्यूज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे पास बहुत सारी घटनाएं हैं, मंडे का दिन है और तारीख है हमारे पास 26 जून 2023। तो बहुत सारे कॉर्पोरेट इवेंट हैं जिनकी चर्चा आज करनी बनती है, तो इसलिए मैं आप सबके साथ आया हूं। फिलहाल मैं बता दूं कि ये हमारी सीरीज है उन सभी प्रोफेशनल कोर्सेज करने वाले स्टूडेंट्स के लिए जो कि सीए कर रहे हैं, सीएमए कर रहे हैं, सीएस कर रहे हैं या कोई भी इस प्रकार का प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं, कि आपको आपके नॉलेज को इन्हांस करने की कोशिश की गई है इस सीरीज के द्वारा कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड की आपको नॉलेज दिलाई जा सके। तो ये सीरीज का एक पर्पस है, ठीक है जी। ये सीरीज हर वीक में तीन या चार बार जब भी कोई इवेंट्स इकट्ठे हो जाते हैं तब ये सीरीज आती है और इसके साथ एक संडे को सीरीज चलती है जिसमें हम चर्चा करते हैं शेयर या फिर कंपनी ऑफ the week की, जिसमें हम किसी भी कंपनी के फंडामेंटल के बारे में एनालिसिस करते हैं। हमने कल जो हमारी सीरीज थी इसी के अंदर हमने अंबुजा सीमेंट के बारे में एनालाइज किया था और जो अब हमारी कमिंग संडे को सीरीज होगी उसके अंदर हम एक कंपनी के बारे में एनालाइज करेंगे जिसका नाम है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के बारे में इस कमिंग संडे को चर्चा होगी, ठीक है जी। चलिए आज की न्यूज पर वापस आते हैं। न्यूज पर वापस आने से पहले एक छोटी सी न्यूज आप लोगों के लिए भी। देखो जी, ऐसा पॉसिबल है कि आपके छोटे भाई बहन या फिर जूनियर या फिर गर्लफ्रेंड्स या फिर बॉयफ्रेंड्स इलेवन ट्वेल्थ कर रहे हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं, बिल्कुल, क्या दिक्कत है। हाँ, तो क्या ये इलेवन ट्वेल्थ कर रहे हो, कॉमर्स साइड से कर रहे हो, तो भैया <clears throat> हम लोग लाए हैं वर्ल्ड ऑफ कॉमर्स क्लासेस के थ्रू एक यूनिक कॉन्सेप्ट जिसमें चार्टर्ड अकाउंटेंट बन चुके या बनने वाले, मतलब सेमी क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये जो C M S A C A finalist हैं, ये स्टूडेंट मिलकर या चार्टर्ड अकाउंटेंट मिलकर आप लोगों को पढ़ा रहे हैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की commerce, and that is also without any charge. तो ये पूरी टीम है जो आप लोगों के लिए इतने ज़्यादा एफर्ट कर रही है और मैं क्लासेस की एश्योरिटी मैं लेता हूं कि इनकी जो क्वालिटी है वो आज के डेट में ऑनलाइन में जितने भी चिल्लाने वाले बैठे हैं उनसे कई गुना ज़्यादा है। तो आप अपने जितने भी फ्रेंड्स जूनियर्स हैं जो भी इलेवेंथ या ट्वेल्थ के लिए कॉमर्स की कोचिंग देख रहे हैं उनको एक बार ज़रूर रेफर कीजिएगा। एंड uh, ये मेरी एश्योरिटी है कि क्वालिटी इनसे बेहतर नहीं मिलेगी ऑनलाइन में। ये सभी के सभी सीए फाइनलिस्ट हैं या फिर ये चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं। चलिए तो अब आते हैं अपने मेन मुद्दे पर। आइएगा मेन मुद्दे पर।
लो जी, अब हम आते हैं, हमारा आज का मुद्दा है क्या क्या न्यूज़ है हमारे पास। सबसे पहली न्यूज़ जिसको हम काफी टाइम से फॉलो कर रहे हैं वो है जी और सेबी को लेकर। आज हियरिंग की डेट थी। सिक्योरिटी अपीलेट ट्राइब्यूनल में सेबी के ऑर्डर के खिलाफ सुभाष चंद्र और उनके पुत्र पुनीत गोयनका ने एप्लीकेशन फाइल की, जहां पर सेबी ने एक इंटरिम ऑर्डर पास किया हुआ है कि ये दोनों किसी भी लिस्टेड कंपनी में अब डायरेक्टर नहीं बन सकते, जिसकी वजह से जी और सोनी के बीच में जो मर्जर डील थी उसके ऊपर भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। तो आज सेबी के डिसीजन के खिलाफ उसकी जो अपीलेट अथॉरिटी है सेबी की, सिक्योरिटी अपीलेट ट्राइब्यूनल, वहां पर इन दोनों पिता पुत्र ने एप्लीकेशन सबमिट की थी। आज सिक्योरिटी अपीलेट ट्राइब्यूनल का कहना है कि हमने अभी तक सेबी के ऑर्डर को पूरी तरह से गो थ्रू नहीं किया, जिसके लिए हमें एक दिन और चाहिए, इसलिए हियरिंग की डेट अब ट्वेंटी सेवंथ को पास ऑन कर दी गई है। बट एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये जो सिक्योरिटी अपीलेट ट्राइब्यूनल ने कहा है कि अभी हमने सेबी के ऑर्डर को गो थ्रू पूरी तरह से नहीं किया, तो इसका मतलब है कि सेबी का ऑर्डर पूरी तरह से क्लियर नहीं है, ये लीगल एक्सपर्ट्स का कहना है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ पेच निकलेगा जिससे पुनीत गोयनका और सुभाष चंद्र को राहत मिल सकती है, ये लीगल एक्सपर्ट्स का कहना है। फिलहाल कल हियरिंग की डेट है तो कल ज्यादा पता लग पाएगा कि सैट सेबी के ऑर्डर को कंफर्म करता है, मॉडिफाई करता है या क्वैश मतलब कैंसिल करता है, तो ये कल पता लग पाएगा। तो आज का अपडेट इस डील पे ये है। तो फिलहाल जितने भी इन्वेस्टर्स हैं जी के, जो ये अगर क्लिपिंग सुन रहे होंगे तो वेट करना पड़ेगा कल का दिन और तभी कुछ पता लग पाएगा। तो फिलहाल हमारी अगली न्यूज आ रही है केपटाउन कन्वेंशन को लेकर। केपटाउन कन्वेंशन क्या है? केपटाउन कन्वेंशन, हाँ जी, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग एक एग्रीमेंट है। Interesting agreement in the sense, देखो जी आप जानते हो कि over a period of time हमारे देश में कितनी एयरलाइंस डूबी हैं, जेट एयरवेज, किंगफिशर एयरलाइंस और ऐसे न जाने कितनी एयरलाइंस हमने अभी जेट लाइट आजकल ही अभी अभी रिसेंटली डूबी है, ना जाने इंडिया में कितनी डूबी है, ना जाने वर्ल्ड में कितनी एयरलाइंस डूबी हैं, क्योंकि एयरलाइन कोई ऐसा बहुत ज़्यादा टेक्निकल इसके अंदर आ, मतलब नॉलेज चाहिए होती है इंडस्ट्री, इस इंडस्ट्री को चलाने के लिए। तो फिलहाल हम ये आप जानते, ये भी जानते होंगे कि पूरे संसार में दो सबसे बड़ी जो कंपनियां हैं जो कि प्लेन मैन्युफैक्चर करती हैं, जिनके प्लेन्स को पूरा संसार की या सारे संसार की एयरलाइंस ज़्यादातर या तो खरीदती हैं या फिर लीज पे खरीदती हैं, और इन दो सबसे बड़ी कंपनियां जो कि दोनों यूएस की हैं, नाम है एयरबस एंड बोइंग, दोनों का। अब ज़्यादातर जो ये प्लेन बनाती हैं ये लीज के ऊपर देती हैं, ठीक है जी। अब हमारी कई कंपनियां जैसे एयर इंडिया कई प्लेन खरीदने जा रही है। रिसेंटली आपने देखा होगा लास्ट वीक इंडिगो एयरलाइंस ने 500 प्लेन का ऑर्डर दे रहा है इंडिगो। अच्छा, तो क्यों, क्योंकि इंडिया की एविएशन इंडस्ट्री तो ग्रोइंग है ना, मिडिल क्लास जैसे जैसे बढ़ रहा है तो फिर वैसे वैसे ग्रोइंग इंडस्ट्री है, तो मतलब Definitely aviation sector growing sector तो है, बट कहीं ना कहीं एयरलाइन कंपनीज मैनेज नहीं कर पा रही इस बिजनेस को फिलहाल, क्योंकि अपने अपने शौक भी है ना। अब मैं कहूं किंगफिशर एयरलाइंस क्यों नहीं मैनेज कर पाई, उसके एमडी को अपने शौक थे, अजीब अजीब शौक थे। अच्छा, आ, आ, अगर जेट एयरवेज की बात करें तो फिर उसके एमडी को, मतलब वो भ्रष्टाचार में डूबे हुए आदमी थे, तो उनके बारे में क्या कहा जा सकता है। जेटलाइट, जेटलाइट का केस थोड़ा सा अजीब है, क्यों? क्योंकि यहां पर फाइनेंशियल इरेगुलरिटी हुई है इंजन सप्लाई ना होने की वजह से, जिसको, जिसकी वजह से इन्हें प्लेन जो है वो ग्राउंड करने पड़े और ऑपरेशन बंद करने पड़े, जिसकी वजह से कंपनी डूबने की कगार पे आ रही है। एयर इंडिया को, एयर इंडिया की हालत बहुत पतली थी, मगर उसे डूबा नहीं, डुबाया गया था। ये स्टोरी कभी और बताऊंगा कि हमारे कुछ उस वक्त के पॉलिटिशियन हुआ करते थे जिन्होंने इंडियन एयरलाइंस के साथ मर्ज करके इसको फालतू में चलती चलाई एयर इंडिया को डुबा दिया था। चलिए फिलहाल वो स्टोरी को कभी और मैं पक्का डिस्कस करूंगा, बट फिलहाल आ जाते हैं केपटाउन कन्वेंशन पर। केपटाउन कन्वेंशन क्या कहता है? ये प्रेशराइज किया गया केपटाउन कन्वेंशन एक तरीके से एयरबस और बोइंग के द्वारा कि भैया अगर हम मान लीजिए लीज पर प्लेन देते हैं और अगर वो कंपनी जिसको हमने लीज पे दिए है वो एयरलाइन कंपनी अगर मान लीजिए डिफॉल्ट कर देती है, डिफॉल्टर बन जाती है, तो हमें, हमें उन प्लेन को टेक ओवर करने में, क्योंकि वो हमारी प्रॉपर्टी है, उन्हें टेक ओवर करने में कोई भी अड़चन नहीं आनी चाहिए किसी भी देश के द्वारा। तो ये एक समझौता हुआ केपटाउन कन्वेंशन, जिसमें कहा गया जी कोई अड़चन नहीं आएगी। इसके अंदर हमारा इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड थोड़ा सा बाधा बन रहा था भारत का, IBC insolvency and bankruptcy code, जो कहता है कि सेक्शन 14 मॉरेटोरियम लग जाएगा। मॉरेटोरियम लगते ही आप लेसर भी हैं तो आप प्रॉपर्टी पे कब्जा नहीं कर सकते लेसी की, यानी कि अगर मॉरेटोरियम लग गया, सेक्शन हमारा इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड कहता है कि अगर किसी कंपनी ने डिफॉल्ट किया और डिफॉल्ट करने के बाद अगर कंपनी के पास कुछ एसेट्स हैं जिन एसेट्स के रिस्पेक्ट में कंपनी लेसी है, तो लेसर उन एसेट्स को उठाकर ले जा नहीं सकता। जेट लाइट में यह प्रॉब्लम आ गई इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के द्वारा। अब कंपनीज का कहना था एयरबस और बोइंग का कि ये तो भारत गलत कर रहा है, इसलिए मॉनसून सेशन के अंदर अब केपटाउन कन्वेंशन की बातों को आगे बढ़ाते हुए ये दोनों कंपनीज को या फिर और किसी भी लेसर को ये इजाजत दी जाने वाली है इस मॉनसून सेशन में जो अब आने वाला है कि आप अगर हमारी एयरलाइन डूबती है तो आप अपने प्लेन्स को लेके जा सकते हैं। इस तरीके का बिल मॉनसून सेशन में आने वाला है, यानी कि अगर अब हमारी कोई एयरलाइन डूबी तो अब ये लेसर इंतजार नहीं करेंगे, उठा के ले जाएंगे। ठीक है, चलिए, तो ये केपटाउन कन्वेंशन की बात थी। और आगे बढ़ते हैं, Byjus को लेकर आज की खबर है। Byjus, Byjus ने इन्फॉर्म किया अपने इन्वेस्टर्स को कि रुको रुको रुको, इंतजार तुम्हारा ज्यादा नहीं होगा और सितंबर में हम अपनी फाइनेंशियल ईयर 2022 की फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल करने वाले हैं। देर आए दुरुस्त आए, अभी आए नहीं है मगर आने की मंशा जताई है कि हाँ जी। और इन्होंने नया ऑडिटर भी अपॉइंट कर दिए हैं जिनका नाम है बीडीओ, बीडीओ मतलब एमएसके एंड एसोसिएट। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं डेलॉइट जिसका कॉन्ट्रैक्ट पांच, पांच साल के लिए था और बीच में ही छोड़ के चले गए क्योंकि इन्होंने फाइनेंशियल स्टेटमेंट डेलॉइट को सबमिट नहीं किया, डेलॉइट रिजाइन कर चुका है, तो अब उनकी जगह नए ऑडिटर्स आ गए हैं। ठीक है जी, तो फाइनेंशियल ईयर 22 की स्टेटमेंट इन्होंने कहा सितंबर तक अपन लोग दे देंगे। ओके, जो पेनल्टी कंपनीज एक्ट वगैरह में लगनी है वो तो लगेंगी ही लगेंगी, क्योंकि कंपनी एक्ट सेक्शन 137 अगर आपको याद हो, the submission of the financial statement to the ROC कब होना चाहिए? एजीएम के कितने दिन के अंदर अंदर? 60 डेज के अंदर अंदर, सॉरी 30 डेज के अंदर अंदर, एजीएम के 30 डेज के अंदर अंदर financial statement shall be submitted to the ROC. और अगर एजीएम नहीं हुई तो फिर जिस दिन एजीएम होनी चाहिए थी एज पर सेक्शन 96, उसके last day on which the AGM should have been held, उसके 30 दिन के अंदर अंदर फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंपनी के आरओसी को फाइल कर जानी चाहिए, परंतु इन्होंने उसकी धज्जियाँ उड़ाई है, तो पेनल्टी जो भी है सेक्शन 137 ऑफ the companies act में वो तो इन्हें बियर करनी करनी पड़ेगी। इसके अलावा सेबी की और पेनल्टियां भी इन्हें देनी पड़ेंगी, शायद तैयारी होंगे देने के लिए। और क्या, अगला मेरा वाक्य बड़ा इंटरेस्टिंग है, CCI dismiss the allegation against the LG Electronics, conclude no contravention of the Competition Act. अब थोड़ा सा हिंट देता हूं कि कंपटीशन एक्ट क्या कहता है। देखो जी, कंपटीशन एक्ट कहता है कि मैं इस देश में कंपटीशन को बढ़ावा देना चाहता हूं। अगर कोई कंपनी कंपटीशन को अवॉइड करने की कोशिश कर रही है तो उसे खैर नहीं है। अब यहां पर एक सेक्शन 4 है जो नाम है जिसका abuse of dominant position. Abuse of dominant position, dominant position होता है कि आपका मार्केट में बहुत मेजॉरिटी हिस्सा है, और अब्यूज का मतलब है आप उस मेजॉरिटी हिस्से का नाजायज यूज कर रहे हैं कंज्यूमर की धज्जियाँ उड़ाने में। ओके, अब LG इलेक्ट्रॉनिक्स के खिलाफ एक केस फाइल किया गया recently competition commission of India में। अच्छा, केस किसने फाइल किया? केस फाइल करने वाली कंपनी का नाम है PIL, Popli industry limited नहीं है, ध्यान रखना। पीआईएल मतलब परफेक्ट इंफ्रा इंजीनियर्स लिमिटेड। अच्छा, इस कंपनी ने क्या किया कि इस कंपनी ने यूएसए की एक कंपनी है सनट्रैक यूएसए, जिसके साथ मिलकर एक प्रोडक्ट बनाया हाइब्रिड थर्मल सोलर एचटीएस। इन्होंने एक प्रोडक्ट बनाया। ये प्रोडक्ट जो है ना, जो हमारे घरों में वो जो स्प्लिट एसी लगे होते हैं ना, या फिर जो दिल्ली मेट्रो वगैरह के अंदर भी, जो मेट्रो के अंदर भी जो स्प्लिट एसी लगे हुए हैं ना, ये उनके अंदर फिट अगर हो जाए तो बिजली की बहुत बचत करता है ये पैनल। ओके, इस कंपनी ने, पीआईएल ने LG इलेक्ट्रॉनिक्स को कहा और साथ में डीएमआरसी को कहा कि आपके यहाँ LG इलेक्ट्रॉनिक्स के एसी लगे हैं, तो इसलिए आप एक काम कीजिए कि हमारा ये प्रोडक्ट हमसे ले लीजिए और अपने जितने भी एसीज हैं उनमें लगा दीजिए, बिजली की बहुत बचत होगी। LG इलेक्ट्रॉनिक्स ने इनके प्रपोजल को डिक्लाइन कर दिया और ये डिक्लाइन करके, क्योंकि LG के एसीज दिल्ली मेट्रो में भी लगे हुए हैं, LG ने दिल्ली मेट्रो को भी कह दिया कि हमने रिजेक्ट कर दिया भाई साहब, तो हमारे एसीज के अंदर तो ये इंस्टॉल नहीं होना चाहिए, तो डीएमआरसी ने भी रिजेक्ट कर दिया। भाई साहब, इस कंपनी ने केस कर दिया LG इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में और कहा कि LG इलेक्ट्रॉनिक्स अपनी पोजीशन का नाजायज फायदा उठा रहा है और हमें मार्केट में नहीं आने दे रहा है, हमें मार्केट नहीं बनाने दे रहा है और कंज्यूमर का नुकसान कर रहा है। लो बताओ, मगर मतलब अगर आपने मेरा प्रोडक्ट नहीं खरीदा तो मैं तुम्हारे ऊपर केस कर दूंगा। बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ ये तो। खैर जी, अब हुआ क्या, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में केस गया जहां पर LG इलेक्ट्रॉनिक्स का कहना था, सर कमाल हो गई बात। पहली बात ये कहते हैं कि LG ने अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन किया। अरे अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन तो तब होगा ना जब डोमिनेंट पोजीशन होगी, मेरे पास तो डोमिनेंट पोजीशन ही नहीं है। जहां तक स्प्लिट एसी की बात करूं तो LG इलेक्ट्रॉनिक्स का कहना था, ये मुझे भी पहली बार पता लगा क्या कि LG इलेक्ट्रॉनिक्स कहता है कि स्प्लिट एसी मार्केट में हमारा तो ज्यादा शेयर ही नहीं है, क्योंकि स्प्लिट एसी मार्केट के अंदर मार्केट लीडर हम है ही नहीं, वो तो दाइकिन नाम की कंपनी है। Daikin is a market leader with 44% average market share, और हमारा मार्केट शेयर स्प्लिट एसी की मार्केट में केवल 16% है। तो 16% के साथ कोई डोमिनेंट पोजीशन में हो सकता है क्या? नहीं। जब हम डोमिनेंट में पोजीशन में नहीं है तो फिर हम उसे अब्यूज कैसे करेंगे? सीसीआई ने बात को एक्सेप्ट किया और केस को डिक्लाइन कर दिया कि ये कोई केस बनता नहीं है। बट क्या कमाल की बात है, मतलब कि तुम मेरा प्रोडक्ट नहीं खरीद रहे तो मैं सीसीआई में तुम्हारे खिलाफ जा रहा हूं, ये तो कमाल की बात हो गई। तो फिलहाल ये थी आज की सारी न्यूज, जो आज की घटनाएं घटी हैं, और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग न्यूज के साथ हम लोग मिलते रहेंगे, मिलते रहेंगे, मिलते रहेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद। अगर आपको ये न्यूज पसंद आई तो प्लीज इस चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर देना। अगेन सभी सीए, सीएमए, सीएस करने वाले सभी स्टूडेंट्स, चाहे आप इंटर के हो, फाइनल के हो, या हो सके तो फाउंडेशन के भी हो, ये सब न्यूज आपकी कॉर्पोरेट नॉलेज को बढ़ाने के लिए दी जा रही हैं। Thank you, thanks a lot. मिलते रहेंगे अगले सेशन के साथ। Thank you, bye bye, take care.